आज मैं आप सब लोगों से बात करना चाहती हूं अस्तमा के बारे में जिन लोगों को ब्रंकायल एस्तमा की प्रॉबलम है उन लोगों के लिए आज मैं एक बहुत ही उम्दा मैसेज आप लोगों को देना चाहती हूँ जिन लोगों को अस्थमा की प्रॉब्लम है देखिए आप लोग लाइफ लॉंग मेडिकेशन के उपर निर्भर हो गए है या तो आपको निवलाइजर का सहरा लेना पड़ता है इन्हिलर्स लेने पड़ते हैं कई बार मेडिकेशन से लेनी पड़ती हैं अमरजनसी में जब आप लोगों को अटैक्स की प्रॉब्लम आती है तो आप लोगों को बहुत ही रशली हॉस्पिटल की तरफ भागना पड़ता है तो इस चीज़ से बचने के लिए क्या किया जाता है नॉर्मली अस्थमा जिन लोगों को हो जाता है उन लोगों के लिए सबसे बड़ा मेरा सुजेशन ये है कि आप लोगों को प्रिवेंशन बहुत ही ज़ादा ज़रूरी है और prevention सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आप लोगों के खान पान के उपर इसमें बिरुद आहार, नॉर्मली क्या होता है कि आप लोगों को शायद नहीं पता होगा, आप लोगों के साथ रूबरू होने का मकसद यह है कि मैं आप लोगों को यह समझा पाऊं कि नॉर्मली जिस किसी को भी अस्थमा की प्रॉबलम है, वो एक तरह से हमेशा के लिए तिल इस और हर लाइफ, वो डिपेंडेंट हो गए हैं, मैडिकेशन के उपर या फिर इनहेलर्स के उपर और आप लोगों को शायद इस चीज़ के बारे में मुझे पता नहीं, आप लोगों के इसके बारे में पूर्ट या जानकारी है या नहीं, आप लोगों को किसी भी तरह की मेडिकेशन के उपर लाइफ लोगों के लिए डिपेंडेंसी नहीं रखनी पड़ेगी, और आप लोगों को काफी कम समय में बहुत अच्छे और बढ़िया रिजल्ट जो हैं, वो दिखना शुरू हो जाते हैं, हमारे यहाँ पे आपको फूड प्रिकॉशन बहुत अच्छी तरह से समझाई जाएंगी, आपको लाइफ स्टाइल बहुत अच्छी तरह से समझाया जाएगा, माइल्ड एक्सराइज विच इस एप्लिकेबल फो यू, फो यो पर्टिकॉलर डिजीज वो सारी चीज़े बहुत अच्छी तरह से बताई जाएंगी, आयरवेदिक मेडिसंस बिच यूजली डोंट हैव एनी काइंड ओफ साइड इफेट्स इस तरह की मेडिकेशन्स आप लोगों को बताई जाएंगी, और इन मेडिकेशन्स के साथ मेरे पास हमारे हॉस्पिटल में इस तरह के भी पेशेंट्स आये हैं, जो नॉर्मली टोटली बैड रीडन थे, जिन से जस्ट चार पांच स्टेप भी नहीं चला जाता था, इस तरह के पेशन्स को भी बहुत ही अच्छे रिजल्स जो हैं, वो हमारे उपचार या ट्रीटमेंट के थूँ मिलते हैं, और अगर आप अपनी किसी भी इस तरह की स्वास से रिलेटेड, ब्रीडिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम्स के बारे में और जानकारी लेना चाहते हैं, तो नीचे स्क्रीन में जो नंबर्स फ्लैश हो रहे हैं, आप उन नंबर्स पे कभी भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, या हमारी नीचे बैप साइट इसमें फ्लैश हो रही है, आप हमारी बैप साइट में जाके more detailed options में इस चीज़ के लिए go through कर सकते हैं, मेरा आप लोगों से रूगरू होने का मकसर ये है कि भगवान ने जीवन सिर्फ एक बार दिया है और उस जीवन को हम पूरी तरह से जोडें प्रकरती के साथ जीए और स्वास्थ हो कर जीए स्वास्थे पर आप लोगों का पूंठिया अधिकार है Thank you so much